ये जीडीपी जो होती है ना, जीडीपी बहुत ही खतरनाक चीज होती है भाई साहब। इसका मतलब होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। भारतीय, जैसे अगर india का हम लोग लें एग्जाम्पल, तो भारत की पूरी टेरिटरी में जो भी गुड्स एंड सर्विसेज बनेंगे, ठीक, फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज, ध्यान रखना, जिस जो आखिरी में कंज्यूम हो जाने, मतलब उपभोक्ता उपभोग जिनका हो जाना, उसके बाद वो किसी में इनपुट की तरह यूज नहीं हो सकते, उनको उन, अ, goods, final goods and services की वैल्यू को, जो कि पूरे भारत के टेरिटरी के अंदर बने, डोमेस्टिक रूप से बने हैं, उनको अगर वैल्यू को जोड़ा जाए तो बोलेंगे ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट या फिर जो है सकल घरेलू उत्पाद। ठीक, ये कॉन्सेप्ट हो गया पहला। इसी से संबंधित दूसरा जो कॉन्सेप्ट होता है वो होता है GDP Per capita, मतलब कि जीडीपी पूरे भारत की ये पूरी वैल्यू जोड़ के जो आई उसको डिवाइड कर देंगे हम किससे, भारत की पूरी जनसंख्या से। ठीक, मान लीजिए हमारी जीडीपी जो है सौ रुपए है एग्जाम्पल के तौर पे, और उस हमारे यहाँ जो भारत की जनसंख्या है सिर्फ दस है, तो क्या हमारी जो है पर कैपिटा इनकम क्या आ जाएगी, ये जो है आएगी भाई साहब वो दस रुपए हो जाएगी। ठीक, सौ बटा दस, दस रुपए प्रति पर्सन। तो ये बोलते हैं इसको GDP Per capita. अब GDP Per capita जो है, अगर मान लो दस रुपए है तो इसमें ये जरूरी नहीं है कि ये समानता है सबके पास दस ही दस रुपए है। इस, तो मतलब GDP Per capita कभी भी जो है कितना लोगों में समानता इक्वलिटी इसको नहीं शो करता है। इसमें बस ये शो हो जाता है कि भाई साहब ऑन एन एवरेज सबके पास कितने पैसे या रुपए हैं। ठीक, वहां वहीं जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हो सकता है कि भाई साहब किसी के पास दो रुपए हो, है ना, दस लोग है ना, किसी के पास दो रुपए हो, किसी के पास भाई चालीस रुपए हो, ज्यादा कम भी हो सकता है। तो इक्वालिटी ये शो नहीं करता है GDP Per capita. अब GDP Per capita संबंधित कुछ जो है अभी facts आए हैं जो कि बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं यूपी पीसीएस 2022 के लिए। जैसे कि भाई साहब आपका india में वो राज्य कौन सा है जहां पर सबसे ज्यादा GDP Per capita है, तो वो है गोवा, फिर है सिक्किम, फिर है दिल्ली, फिर है चंडीगढ़ और फिर है हरियाणा। ठीक, ये 2019 का डेटा है, लेकिन अभी लेटेस्ट यही है। अब ये तो बात हुई राज्यों के हिसाब से, भाई राज्य कौन सबसे ऊपर है, गोवा हो गया। ठीक, टॉप पे गोवा है, फिर आप सिक्किम है, फिर दिल्ली है, फिर आपका चंडीगढ़ है, फिर हरियाणा है। ठीक, अब हम बात करते हैं कि भारत की जो टोटल जीडीपी है वो कितनी है। तो बहुत अच्छा नंबर है, याद करने में आसानी रहेगी। 2021 पिछले साल तक भारत की जो जीडीपी रही है वो रही है उन्नीस डॉलर, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतालीस डॉलर रही है, ये चीज ध्यान रखना, ठीक। और ये 2020 के कंपैरिजन में भारत की GDP Per capita, जो मैंने कॉन्सेप्ट पहले समझाया, वो घट गई है 2021 में। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि लगातार बढ़ रही है, तो ट्रेंड को जो है समझने की जरूरत है, पैटर्न को, कि 2021 में हमारी GDP Per capita 2020 के कंपैरिजन में कम हो गई है। कुछ और कंपैरिजन देखेंगे, जैसे कि भारत की जो जीडीपी है अब कैपिटा Per capita, वो ब्रिक्स नेशन में हमारी भाई कितनी है, तो सबसे कम है, ठीक, सबसे कम है। सबसे ज्यादा जो है किसकी है, चाइना की है, बारह हजार कुछ डॉलर है। भारत की 2021 में कितनी, उन्नीस सौ सैंतालीस, याद करने में आसान भी है फिगर, ठीक। उसके बाद जो है ब्रिक्स में तो सबसे नीचे, हम साउथ अफ्रीका से भी नीचे हैं। यहां तक कि भाई साहब अगर देखो तो हम बांग्लादेश से भी नीचे हैं Per capita में, और श्रीलंका से भी नीचे हैं। तो ये कुछ facts थे। अब इसमें एक प्रो टिप आखिरी में आप लोगों को देना चाहता हूं कि जो जीडीपी की हम लोगों ने डेफिनेशन सुनी, उसमें एक बहुत बड़ी चीज है आपको ये समझना कि जो भी हम फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू लेते थे, उस वैल्यू में टैक्सेस तो जुड़ते हैं, ठीक, उस वैल्यू में टैक्स, मान लीजिए सौ रुपए की चीज है, दस रुपए का टैक्स है, तो एक सौ दस रुपए हुआ, तो टैक्सेस तो हम जोड़ते हैं, लेकिन सब्सिडीज नहीं जोड़ते हैं। इसको कमेंट करके बताइए कि भैया क्या बोलते हैं, एट मार्केट कॉस्ट बोलते हैं कि फैक्टर कॉस्ट बोलते हैं, कमेंट करके बताइएगा। जय हिंद जय भारत। इकोनॉमी बिल्कुल हलवा हो जाएगी, बिल्कुल टेंशन मत लेना। यूपी पीसीएस UPSC के लिए इसी तरीके से लगातार आप लोग के लिए जो है वीडियो ऑडियो के जरिए मैं आप लोग से कनेक्ट करता रहूंगा। आप लोग से निवेदन यह है कि हमारा टेलीग्राम पे चैनल है सी एस एफ एस, यानी CollectiveStudyForSuccess वाला, उसको ज्वाइन कर लीजिए, एकदम फ्री है। और अगर आप लोग हमारे पेड कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो nine six five zero three four seven two seven two पर हमें कॉन्टेक्ट करिए। जय हिंद जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम।